नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं न्यूज़ पर। इस वक्त मैं मौजूद हूं ईस्ट गार्नियर रोड स्थित RLSP के कार्यालय के बाहर। आप ये तस्वीरें देखिए जिसमें लिखा हुआ है सी पच्चीस ईस्ट गार्नियर रोड वीरचंद पटेल patna एक। दरअसल आपको बता दें कि अब जो RLSP का कार्यालय है वो टूटने वाला है। हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि इस इस जो इलाका है वहाँ पर वाणिज्य कर विभाग का दफ्तर बनने वाला है। आपको बता दें कि ये सभी लोगों को, स्थानीय लोगों को नोटिस दे दिया गया है कि जो घर हैं, जो फ्लैट्स हैं, उन्हें खाली करने को लेकर। हालांकि RLSP कार्यालय में अभी तक नोटिस आया नहीं है, RLSP कार्यालय के जो में अभी तक नोटिस आया नहीं है और लगातार अब ये संशय बनी हुई है क्या ये जो RLSP कार्यालय है वो टूटेगा या नहीं टूटेगा, क्योंकि ये जो इलाका है उस इलाके के चारों ओर आप तस्वीरों में देख रहे होंगे, ये जो फ्लैट आप रोड के दोनों साइड जो फ्लैट्स आप फ्लैट देख रहे हैं वो टूटने वाला है। बाज़ाब्ता इसके लिए सरकार की तरफ से, भवन निर्माण विभाग की तरफ से इनको नोटिस भी दे दिया गया है और नोटिस में साफ तौर पर लिखा गया है कि आपको ये जो फ्लैट्स हैं वो सभी खाली करने पड़ेंगे। सी इक्कीस से लेकर सी चौंतीस तक जो तमाम फ्लैट्स हैं वो खाली करने होंगे और साथ ही इनको अलग जगह पर आवंटित भी किया गया। राजेंद्र नगर और काजीपुर के इलाकों में इन्हें अलग फ्लैट आवंटित कर दिया गया है। लेकिन अभी तक लेकिन एक संशय बनी हुई है कि सी पच्चीस जो कि RLSP का कार्यालय है, ये भवन को अभी तक, इस भवन के कार्यालय को अभी तक नोटिस जारी नहीं किया। हमारे साथ बात करने के लिए RLSP के प्रवक्ता हैं अभिषेक जी। अभिषेक जी, क्या ये टूटने वाला है?
देखिए, आसपास के लोगों के माध्यम से या सूत्रों के माध्यम से हम लोगों को जानकारी मिली कि यहाँ पे सारे लोगों को नोटिस सर्व किया गया है bihar सरकार की तरफ से कि यहाँ पर वाणिज्य कर डिपार्टमेंट का ऑफिस बनने वाला है। लेकिन हम लोगों को अभी तक किसी भी डिपार्टमेंट की तरफ से कोई भी आधिकारिक नोटिस रिसीव नहीं हुआ है कि हमें खाली करना है, हमारे ऑफिस को स्थानांतरित किया जाएगा, क्या कुछ होने वाला है हमें जानकारी नहीं मिली है। पूर्व में हमारे ऑफिस की तरफ से कुछ दिनों पहले ही हमारे ऑफिस के विस्तार के लिए आवेदन दिया गया था कि हमारा काम इतने दूर में नहीं चल पा रहा है, हमारे ऑफिस का विस्तार होना है। लेकिन अभी आप जो बता रहे हैं कि ये टूटने वाला है, इस तरह की कोई जानकारी हम लोगों को नहीं दी गई है, न कोई खाली करने के बारे में बताया गया।
लेकिन यहाँ जो हमारे पास जानकारी है, जो एक लेटर भी है भवन निर्माण विभाग का, जिसमें साफ तौर पे लिखा हुआ है सी इक्कीस से लेकर सी चौंतीस तक के जो भवन है वो टूटेंगे। हालांकि उस लेटर में सी पच्चीस का जिक्र नहीं है। लेकिन ऐसे में सवाल यह है कि जब ये पूरा जो रोड के किनारे दोनों छोर मकान टूटेंगे तो क्या ये, ये बीच में ये कार्यालय रहेगा?
देखिए, इस बारे में हमें भी तो कोई ऐसी ऑफिशियल जानकारी नहीं मिली है कि हमारे कार्यालय के साथ ये लोग क्या करने वाले हैं। bihar सरकार को चाहिए था कि हमें भी सूचना देते, हमारे साथ बैठ के बात कर लेते या हमें इंटीमेशन होता कि आगे क्या होने वाला है। अब अब जैसा आप बता रहे हैं, हमने अखबारों में पढ़ा भी था कि वाणिज्य कर विभाग का ऑफिस बनना है, लेकिन अब इसमें हम लोगों के लिए कहना बड़ा मुश्किल है कि भाई अगर उन्होंने सबको नोटिस दिया है तो उस बिहाफ बाबत हमें भी नोटिस देना चाहिए था, तो उन्होंने नोटिस तो दिया नहीं, तो इस बारे में हम क्या कह सकते हैं उनको।
आपको बता दें कि यहाँ पर वाणिज्य कर विभाग का दफ्तर बनना है। आपको बता दें कि वाणिज्य कर विभाग के मंत्री हैं सुशील कुमार मोदी और ये दफ्तर उन्हीं के विभाग का बनना है, जहाँ पे उनके सचिव बैठेंगे, अधिकारी बैठेंगे, तमाम अधिकारी बैठेंगे। बाजाबता इसके लिए लेटर भी जारी कर दिया गया, लेकिन RLSP कार्यालय के लिए अभी तक कोई लेटर नहीं जारी किया। ऐसे में ये संशय की स्थिति अभी भी बनी हुई है, क्या आने वाले वक्त में RLSP का ये कार्यालय सी पच्चीस रहेगा या टूटेगा, क्या लग रहा है आपको?
नहीं नहीं, कार्यालय टूटने संबंधी अगर ऐसा कुछ मामला बनता है आगे तो सरकार निश्चित रूप से हमें और किसी बड़े स्थान पर जगह देगी अगर उन्हें ये कार्यालय तोड़ना होगा तो। या हो सकता है सरकार की क्या मंशा हो, हम उस पर भी हमें डाउट है कि सरकार की तरफ से कोई चीज़ साफ-साफ नहीं बताई जा रही है।
सरकार की मंशा पर इन्हें बेहद संशय है। बहरहाल जो लेटर आप तस्वीरों में देख रहे होंगे, ये भवन निर्माण विभाग का ये लेटर है, जहां पे साफ तौर पर आप देख रहे हैं सी इक्कीस से सी चौंतीस को तोड़े जाने का जिक्र है और नए जगह पे आवंटित जिन जिन लोगों को किया गया उनके नाम का भी जिक्र है, लेकिन सी पच्चीस का यहाँ पे जिक्र नहीं है। ऐसे में सवाल अब भी खड़ा हो रहा है, क्या जब ये तमाम जो ये इलाका है ईस्ट गार्नियर रोड का सी इक्कीस से लेकर सी चौंतीस, जब ये टूटेंगे तो क्या सी पच्चीस नहीं टूटेगा? जब का-, कार्यालय वाणिज्य कर विभाग का यहाँ पे बनेगा तो क्या ये बीच में ये कार्यालय रहेगा या नहीं रहेगा? इसको लेकर अभी भी सस्पेंस बरकरार है। आप देखते रहिए News4Nation.